हेलो एवरीवन, खुश यामदीद मेरे दूसरे विलोग में आज हम जा रहे हैं भाई कैरस की वीडियो शूट करने तेरा मेरा दिश्टा अजीब है खुदा बहुत लोगों की रेक्वेस्ट पर हम ये वीडियो बनाने जा रहे हैं सरगोदा और हमारा स्टोप होगा रबुआ जहां मेरे नानो रोग भी रहते हैं भाई के साथ बैठ कर कोई बंदा भी बोल नहीं हो सकता है क्योंके वो बोल नहीं होने देते तक्रीबर मुआरा सफराधा हो चुका है और हम वेट में हैं कि कब हम उत्रें और भाई की वीडियो शूट करें अब हम चन्योट पहुंच चुके हैं और यहां से पांच मिनट का रस्ता है जहां हमने भाई की शूट करनी हैं और अब हम लोकेशन पर पहुंच चुके हैं और हम अपना काम स्टार्ट करते हैं ख़दा का शुकर है कि दवूरा वीडियो मिकिंग का काम सीख रही है और भाई की वीडियो शूट करती है अब हम जा रहे हैं सरकुदार जो कि यहां से पनतारिस किरो मिटर दूर है वहाँ पर कुछ हमारे रैलिटीव्स हैं जिन से मिलने जा रहे हैं अब हम सरकुदा पोहन चुके हैं और अब हम अपने रिष्टदारों से मिलने के बाद दुपहर के तीन बज चुके हैं और हम घर वापिस जा रहे हैं आपको लगना ही रहा होगा कि यह दुपहर के तीन बज़े हैं क्योंके सामने बहुत ज़्यादा तुफान था और हम चले जा रहे थे बहुत खोफनाक मनाजर से लेकिन हमें क्या पता था जो हम आगे देखने वाले हैं हमने कभी अपनी लाइफ में नहीं देखा अब बारश शुरू हो चुकी है और काफी खोफनाक मनाजर हैं ऐसे खोफनाक मनाजर हमने अपनी कभी जिन्दगी में नहीं देखा इस तुफान की वज़ा से बहुत ज़्यादा दरख गिर चुके थे और इस तुफान ने बहुत सारे लोगों को मतासर किया यह ना सिरु बारश थी बगर बड़े बड़े ओले भी थे बहुत ज़्यादा दरख गिर चुके थे दूर दूर तक कुछ नजर नहीं आ रहा था हमारे लिए बहुत खोफनाप था अब हम चन्योट पहुंच चुके हैं और अपने घर की तरफ जा रहे हैं खुदा का शुकर है कि यहां का मौसम बहुत खुश्गुवार और अच्छा है और इस वीडियो के लिए हमने बहुत महनत की हैं इसलिए आप मेरे चैनल को सब्क्राइब कर दें शुक्रिया गुट ब्लस्यू